jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand के लिए अच्छी खबर, कोरोना के सत्ताईस सौ छिहत्तर मरीज मिले, जबकि इकतालीस सौ चौदह हुए स्वस्थ, एक्टिव केस इकतीस हजार सात सौ पचास। Jharkhand के लिए अच्छी खबर है, बता दें कोरोना के सत्ताईस सौ छिहत्तर मरीज मिले हैं, जो Ranchi से आठ सौ अट्ठासी, पूर्वी सिंहभूम छः सौ इक्कीस, हजारीबाग बयासी, बोकारो अड़सठ, धनबाद चौवन, रामगढ़ चौंतीस, पश्चिमी सिंहभूम संतावन, कोडरमा पचहत्तर, पलामू तैंतीस, देवघर एक सौ उनतीस, गुमला सत्रह, गिरिडीह चार, खूंटी चौवालीस, लातेहार से जीरो, सिमडेगा दो सौ तेईस, सरायकेला खरसावां छब्बीस, गढ़वा उनसठ, लोहरदगा पैंतीस, चतरा एक सौ अट्ठाईस, गोड्डा चौवन, जामताड़ा अठारह, dumka अड़तीस, साहिबगंज उनासी, पाकुड़ से छः मरीज मिले हैं। बता दें Jharkhand में एक्टिव केस इकतीस हजार सात सौ पचास है। Jharkhand में एक्टिव केस इस प्रकार हैं: Ranchi बारह हजार तीन सौ बानवे, पूर्वी सिंहभूम बहत्तर सौ इक्कीस, हजारीबाग इक्कीस सौ उनहत्तर, बोकारो सात सौ चौहत्तर, धनबाद छः सौ पाँच, रामगढ़ एक हज़ार चौंतीस, पश्चिमी सिंहभूम छः सौ सड़सठ, कोडरमा चार सौ सैंतालीस, पलामू नौ सौ उनतीस, देवघर सात सौ छियालीस, गुमला तीन सौ तिरानवे, गिरिडीह एक सौ बारह, खूंटी चार सौ एक, लातेहार दो सौ दस, सिमडेगा तीन सौ सतासी, सरायकेला खरसावां चार सौ सतासी, गढ़वा तीन सौ अड़तालीस, लोहरदगा तीन सौ छिहत्तर, चतरा आठ सौ उनचास, गोड्डा चार सौ सतासी, जामताड़ा दो सौ इकसठ, dumka तीन सौ अंठावन, साहिबगंज दो सौ सत्तर और पाकुड़ में एक सौ चौरानवे मरीज एक्टिव हैं। Jac board tenth twelfth exam अब एक ही टर्म में लेने की तैयारी। Jharkhand में अब मैट्रिक और इंटर कक्षा की परीक्षा एक ही टर्म में आयोजित की जाएगी। बता दें स्कूली शिक्षा विभाग ने इसके लिए तैयारी भी शुरू कर दी है। गौरतलब है कि इससे पहले मैट्रिक एवं इंटर परीक्षा दो टर्म में आयोजित की जानी थी, जिनके अनुसार 1 दिसंबर से 15 दिसंबर 2021 तक पहला टर्म और 1 मई से 15 मई 2022 तक दूसरा टर्म आयोजित किया जाना था। हालांकि अब तक टर्म वन की परीक्षा भी आयोजित नहीं की जा सकी है। जानकारी के अनुसार आगामी परीक्षा में वैकल्पिक और सब्जेक्टिव प्रकार के प्रश्न एक साथ पूछे जाएंगे या केवल वैकल्पिक प्रश्न के प्रश्न ओएमआर सीट पर पूछे जाएंगे। फिलहाल अब परिस्थितियां सामान्य होने के बाद मार्च एवं मई के बीच दो टर्म की परीक्षाएं आयोजित करना संभव नहीं है। बता दें ऐसे में अब एक ही टर्म की परीक्षा आयोजित की जाएगी, जिसके आधार पर मैट्रिक और इंटर कक्षाओं का रिजल्ट घोषित किया जाएगा। दसवीं बारहवीं परीक्षा पर जैक अध्यक्ष या राज्य सरकार लेगी अंतिम निर्णय। परीक्षा एक टर्म में लेने के लिए राज्य सरकार या Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के अध्यक्ष अंतिम निर्णय लेंगे। बता दें दो टर्म में परीक्षा लेने, शेड्यूल जारी करने से लेकर सिलेबस में कटौती तक स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने की थी।
जैक अध्यक्ष की नियुक्ति अब तक नहीं हो सकी है। बता दें, जैक अध्यक्ष की नियुक्ति अगर समय पर हो जाती तो निर्धारित समय पर ही परीक्षाएं हो गई होती, क्योंकि प्रश्न पत्र तैयार करने, छपवाने से लेकर परीक्षा लेने का अंतिम निर्णय गोपनीय तरीके से अध्यक्ष को लेना होता है। बता दें, कोरोना संक्रमण की वजह से 2021 में मैट्रिक और इंटरमीडिएट परीक्षा का आयोजन नहीं करने और नौवीं ग्यारहवीं के आधार पर रिजल्ट तैयार करने का निर्णय मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने लिया था। Jharkhand में मनरेगा में 100 दिन का भी काम मिलना हुआ मुश्किल। मनरेगा में 100 दिन का काम मिलना भी अब मुश्किल हो गया है। बता दें, राज्य में अब तक काम मांगने वाले में से सिर्फ 2.4% लोगों को ही 100 दिनों का काम मिल सका है। नियमानुसार मनरेगा में काम मांगने वालों को कम से कम 100 दिन का काम देने की बाध्यता है। 100 दिन काम नहीं दे पाने की स्थिति में बेरोजगारी भत्ता देने का भी प्रावधान है। बता दें, 100 दिन काम देने के मामले में 8 जिलों की स्थिति सबसे ज़्यादा खराब है। सरकारी आंकड़ों के अनुसार पूरे राज्य में मनरेगा के तहत 45.80 लाख मजदूर निबंधित है। इनमें से 22.80 लाख मजदूरों ने काम की मांग की है। इनमें से अब तक सिर्फ चौवन हजार इकतालीस मजदूरों को ही 100 दिन काम दे पाना संभव हो सका है। Ranchi वासियों के लिए राहत की खबर, संक्रमितों के मुकाबले 22% से अधिक हुए स्वस्थ। कोरोना की तीसरी लहर के बीच राहत भरी खबर आई है। बता दें, रविवार को Ranchi जिले में 888 नए कोरोना संक्रमित मिले, जबकि एक हजार तिरासी संक्रमित कोरोना को मात देकर स्वस्थ हो गए हैं। बता दें, स्वस्थ होने वालों की संख्या नए संक्रमितों के मुकाबले 22% ज्यादा है। फिलहाल Ranchi जिले में राज्य के सबसे ज्यादा बारह हजार दो सौ अठहत्तर एक्टिव केस है। हालांकि Ranchi जिले में अन्य जिलों की अपेक्षा रविवार को जांच कम हुई, लेकिन संक्रमण की दर अधिक दर्ज की गई। फिल्मी अंदाज में तैयार है पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश का सूचना तंत्र। पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप ने पुलिस की गतिविधियों की सूचना पाने के लिए युवाओं को खबरी यानी मुखबिर बना रखा था। बता दें, खुफिया एजेंसी को मिली जानकारी के मुताबिक दिनेश इन मुखबिरों को मोबाइल देता था। वह निवेश के माध्यम से दिल्ली से मोबाइल फोन थोक में मंगवाता था, फिर मुखबिरों तक सहयोगियों के जरिए मोबाइल भिजवाता था। बता दें, मोबाइल में सिम कार्ड Jharkhand का नहीं होता था, बल्कि पड़ोसी राज्यों छत्तीसगढ़, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल आदि जगहों से फर्जी दस्तावेज के आधार पर लिया गया होता था। बता दें, मुखबिरों की बदौलत पीएलएफआई को मिलती थी पुलिस से जुड़ी हर जानकारी। Jharkhand के 10 जिलों में डीईओ और 14 में डीएसई के पद रिक्त। राज्य में शिक्षा सेवा पदाधिकारियों के आधे से अधिक पद रिक्त हैं। बता दें, राज्य के 24 में से 10 जिलों में डीईओ और 14 जिलों में डीएसई नहीं है। राज्य गठन के बाद से अब तक शिक्षा सेवा के 35 पदाधिकारियों की मात्र एक बार वर्ष 2000 में नियुक्ति हुई थी। राज्य गठन के बाद Jharkhand में जिला, अनुमंडल एवं प्रखंड की संख्या तो बढ़ी, लेकिन उसके अनुरूप पदाधिकारियों के पद सृजित नहीं हुए। इसका असर शिक्षा विभाग के कामकाज पर पड़ रहा है। योजनाओं का क्रियान्वयन समय पर पूरा करने में परेशानी हो रही है। बता दें, शिक्षकों की सेवा संपुष्टि से लेकर प्रोन्नति तक का काम पूरा नहीं हो पा रहा है।
पेट्रोल पर सब्सिडी के लिए आज लॉन्च होगा ऐप। मुख्य सचिव ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सभी उपायुक्तों को पेट्रोल सब्सिडी स्कीम के संबंधित दिए गए निर्देश के आलोक में उपायुक्त दिलीप कुमार टोप्पो की अध्यक्षता में बैठक हुई। बैठक में जिला आपूर्ति पदाधिकारी, सभी मार्केटिंग अफसर व सभी प्रखंडों के जन वितरण प्रणाली दुकानदार शामिल हुए। बैठक में लोहरदगा उपायुक्त ने बताया कि 17 जनवरी को इस स्कीम संबंधित एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया जाना है, जिसमें अधिक से अधिक लाभुकों का निबंधन कराना है। पहले दिन कम से कम एक हज़ार लाभुकों का निबंधन हो। इस योजना से राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम व झारखंड राज्य खाद्य सुरक्षा योजना के कार्डधारियों को आच्छादित किया जाना है। कोल्हान विश्वविद्यालय के अंतर्गत आने वाले सभी कॉलेज की ऑफलाइन कक्षाएं बंद। कोल्हान विश्वविद्यालय के सभी अंगीभूत कॉलेजों में 31 जनवरी तक ऑफलाइन कक्षाएं बंद रहेंगी। बता दें, विश्वविद्यालय प्रशासन ने ऑफलाइन कक्षाओं को बंद रखने का निर्णय लिया है। सभी कॉलेजों को निर्देश दिया गया है कि राज्य सरकार की गाइडलाइन को सख्ती से पालन करे। कॉलेज में 50 प्रतिशत शिक्षकेतर कर्मचारी व शिक्षक ही अपनी सेवा दे, अन्य शिक्षक ऑनलाइन कक्षा जारी रखे। कॉलेज नियमित रूप से रोजाना खुलेगा, लेकिन विद्यार्थी नहीं आएंगे। पश्चिम अफ्रीकी देश माली में फंसे झारखंड के 33 मजदूर वतन वापसी की लगा रहे गुहार। रोजी रोटी के तलाश में देश विदेश में मजदूरी कर रहे मजदूरों की समस्या कम होने का नाम नहीं ले रही है। बता दें, झारखंड के गिरिडीह और हजारीबाग से ताल्लुक रखने वाले 33 मजदूरों के पश्चिम अफ्रीकी देश माली में फंसे होने का मामला सामने आया है। मजदूरों ने अपने वतन वापसी की गुहार लगाई है। बता दें, सोशल मीडिया के माध्यम से सभी मजदूरों ने भारत सरकार व झारखंड सरकार से सुरक्षित वापसी की गुहार लगाई है। कंपनी की ओर से पिछले तीन महीने से वेतन नहीं दिए जाना, इससे मजदूरों को खाने पीने की भी दिक्कत हो रही है। झारखंड में अभी ठंड से राहत नहीं। पिछले चार दिनों से मौसम का मिजाज बदला बदला हुआ है। बता दें, आसमान में बादल छाया है और कोहरे की परत गढ़ी है। सूर्य का दर्शन बहुत कम हो रहा है। बता दें, तापमान में लगातार गिरावट दर्ज की जा रही है। वहीं सोमवार को न्यूनतम तापमान 6 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। रविवार को भी 6 डिग्री ही था और मंगलवार को भी न्यूनतम तापमान 6 डिग्री रहने का पूर्वानुमान है। बता दें, सोमवार को 11 बजे पूर्वाह्न के बाद सूर्य का दर्शन हुआ, लेकिन धूप में तलखी नहीं थी। कोहरा और बादल की वजह से रबी फसलों का व्यापक नुकसान हो रहा है। अमन श्रीवास्तव गैंग के खिलाफ एटीएस की छापेमारी। हजारीबाग सिविल कोर्ट में मारे गए गैंगस्टर सुशील श्रीवास्तव के बेटे अमन श्रीवास्तव के करीब दर्जन भर ठिकानों पर झारखंड पुलिस के आतंकवाद निरोधक दस्ते एटीएस की दो दिनों से छापेमारी चल रही है। बता दें, रांची, लातेहार और चतरा के करीब दर्जन भर ठिकानों पर एटीएस की छापेमारी जारी है।
एटीएस सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार Ranchi के लालपुर थाना क्षेत्र में रहने वाली अमन श्रीवास्तव की मौसी के यहाँ से लेवी के 30 लाख रुपए की बरामदगी हुई है। अमन श्रीवास्तव के डोरंडा किलबर्न कॉलोनी में रहने वाले चचेरे भाई प्रिंस श्रीवास्तव के यहाँ से एटीएस में हथियार बरामद हुआ है। Jharkhand में आज से जमीन के म्यूटेशन से लेकर रसीद काटने सहित सभी कार्य शुरू। अब जमीन के म्यूटेशन से लेकर रसीद काटने सहित सभी तरह के कार्य के लिए इंतजार नहीं करना होगा। बता दें, सोमवार से चार दिनों से हो रहा इंतजार अब खत्म हो गया है। झार भूमि पोर्टल को Jharkhand स्टेट डाटा सेंटर में शिफ्ट किया जा रहा था, इसलिए पूरे Jharkhand में कामकाज ठप था। बता दें, मामला झार भूमि पोर्टल के बेहतर सुरक्षा, गुणवत्ता, तेजी के साथ काम करना और छेड़छाड़ को रोकने के लिए इस पर काम लाया गया था। साथ ही तेरह जनवरी से इसका सर्वर डाउन था, क्योंकि झार भूमि पोर्टल को Jharkhand स्टेट डाटा सेंटर में शिफ्ट किया जा रहा था, इसलिए राजस्व कार्य को बंद करके रखा गया था। फिलहाल अंचलों में राजस्व का काम प्रमाण पत्र जारी करने सहित अन्य काम हो सकेगा। Ranchi में तीन हजार वर्ग फीट में बने घर में बनाना होगा rain water harvesting system. Ranchi शहर में तीन हजार वर्ग फीट में बने घरों में रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम बनाना होगा। बता दें, जिन घरों में रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम इकतीस जनवरी तक बन जाएगा, उन घरों के मालिकों को टैक्स में छूट मिलेगी। बता दें, Ranchi नगर निगम के अनुसार दो लाख पच्चीस हजार से अधिक घर और भवन ऐसे हैं जो कि तीन हजार वर्ग फीट में बने हुए हैं। इसमें से मात्र सत्ताईस घर हैं जिसमें रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम बना हुआ है। बता दें, इकतीस जनवरी तक रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम बनाकर जो भी मालिक फोटो के साथ शपथ पत्र दायर करेगा उसे टैक्स में छूट मिलेगी। नगर निगम अभी तीन हजार वर्ग फीट में बने घरों के डेढ़ गुना टैक्स लेता है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दे। Thank you.